नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम वर्ग दो के गणित के पाठ घटाव की चर्चा करेंगे। जब मैं छोटा था, आपकी उम्र के, तब एक बार की घटना है, मैं कुछ पैसे लेकर, कितने पैसे थे मुझे पता नहीं था, हवा मिठाई खरीदने गया। और हवा मिठाई तो आप जानते हैं बिल्कुल मुलायम मुलायम होता है। उसने मुझे आ, बेचने वाले ने मुझे आठ हवा मिठाई दिया, लेकिन मैंने इस तरह से हाथों में लिया और हवा तेज बह रही थी, मेरे तीन हवा मिठाई उड़ गए। मैंने जल्दी से बाकी हवा मिठाइयों को खा लिया। जब घर पहुंचा तो मैंने बताया कि आठ थे और तीन मेरे उड़ गए। तो घर में लोगों ने पूछा, तुमने कितने खाए? मैंने कहा बाकी मैंने सारे खा गए। पर ठीक है, बाकी तो खा ले, लेकिन कितने खा गए? अब मुझे तो पता ही नहीं था मैंने कितने खाए, मैं तो सिर्फ कह रहा था बाकी खाए बाकी खाए। क्या आप बता सकते हैं मैंने कितने खाए? चलिए हम लोग करते हैं उंगलियों से, उंगलियां निकालें। देखिए गिनते हैं, एक दो तीन चार पांच छ सात आठ, ये हो गए आठ। आठ हमारे आ, हवा मिठाई थे। उड़ कितने गए हवा में? ये तीन, ये तीन उड़ गए। अब कितने मैंने खाए थे गिनते हैं, एक दो तीन चार पांच। बिल्कुल सही आपने कहा, हम मैंने उस समय कितने खाए थे हवा मिठाई? पांच। अब एक और घटना घटना मैं सुनाता हूं, आ, उसी वक्त की है जब मैं बहुत छोटा था, आपकी उम्र का। 26 जनवरी को हमारे विद्यालय में चॉकलेट बंटता था। पांच पांच चॉकलेट मिले सभी को, मुझे भी मिले। मेरा एक दोस्त था, क्लास में पढ़ता था, हीरालाल और एक सोनालाल। हीरालाल ने मेरे दो चॉकलेट छीन लिए।
तगड़ा था थोड़ा मुझसे। सोनालाल भी तगड़ा था, वो भी बहुत बदमाश था। उसने मेरे बाकी चॉकलेट छीन लिए, मेरे पास कुछ नहीं बचा। मैं गया टीचर के पास कंप्लेन करने। मैंने बताया कि भाई एक ने मेरे दो चॉकलेट खा लिए और दूसरे ने बाकी ले लिए। फिर टीचर ने कहा कितने खा लिए बाकी? उसने हीरालाल वाले से तो दिलवा दिए दो चॉकलेट, लेकिन अब वो सोनालाल ने कितने चॉकलेट मेरे छीन लिए थे, हमारे टीचर ने पूछा। फिर मैं नहीं बता पा रहा था। मैंने कहा बाकी बाकी बाकी। आप बता सकते हैं? चलिए फिर से देखते हैं। ये कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच। और हीरालाल ने कितने छीन लिए थे मेरे? एक, दो। अब ये कितने बच गए? एक, दो, तीन। और यही तीन सोनालाल ने छीन लिए थे। खैर उस समय मुझे पता नहीं था, आज आपने बताया, पता चल गया। आइए अब एक गतिविधि करते हैं। देखिए हमारे पास ये चम्मच कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच। पांच चम्मच हमारे पास हैं। इन पांच चम्मचों में से हमने दो को हटा दिया तो कितने बच गए? एक, दो, तीन। चलिए फिर से देखते हैं। हमारे पास चम्मच है पांच, इसमें से हमने दो को हटा दिया, हटा दिया यानी घटा दिया, तो अब कितने बच गए? एक, दो, तीन। अर्थात पांच चम्मच से में से दो चौक चम्मच हमने घटा दिए तो कितने बच गए? तीन चम्मच। एक और गतिविधि देखते हैं। ये मेरे पास संतरा है, ये आप स्पष्ट देख रहे हैं कितने संतरे हैं? चार। ये चार संतरों में से एक किसी ने खा लिए, तो अब कितने बच गए हमारे पास? एक, दो, तीन। इसी को हम कहते हैं घटाओ। फिर से देखते हैं, चार संतरों में से हमने एक घटा दिया तो बच गए कितने? तीन। हटा दिया या घटा दिया एक ही बात है, तो बच गए तीन।
अब फिर से देखते हैं, मेरे पास ये सिक्के हैं, कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ सिक्के हमारे पास हैं। इन नौ सिक्कों में हमने तीन किसी को, राजू को, किसी को अर्थात राजू को दे दिया। तीन सिक्के हमने राजू को दे दिया। पहले कितने थे? नौ। नौ में से तीन मैंने राजू को दे दिया। अब मेरे पास कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। इसी को हम इस तरह से कह सकते हैं, हमारे पास नौ सिक्के थे, इसमें से हमने तीन घटा दिया, नौ से तीन घटा दिया, हटा दिया या घटा दिया, तो कितने बच गए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। अब एक और गतिविधि या प्रश्न को देखते हैं। हमारे पास है ये क-, दस कमाची का एक बंडल है, इसमें दस कमाची हैं। तो ये कितने हैं? दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ये पंद्रह कमाची हमारे पास हैं। अब मुझे इसमें से सात कमाची किसी को देना है, अर्थात सात इसमें से घटाना है। तो ये तो पांच ही है, अब दो कहां से और लाएं, मुझे सात देना है, तो यहां एक, दो, तीन, चार, पांच। अब दो कहां से लाएंगे और इस बंडल को खोलेंगे और इस बंडल से हमने इस बंडल को खोल दिया और इसमें से दो निकाल लिया, तो ये हो गए सात। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। ये सात हमने हटा दिया या घटा दिया, तो अब बच गए कितने? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। तो हमने देखा कि हमारे पास दस का एक बंडल था और पांच खुले कमाची थे, उसमें से हमने जब सात को हटा दिया तो हमारे पास बच गए आठ। आइए अब इस घटाव को हम चित्रों की मदद से समझने की कोशिश करें। ये हमारे पास चार चिड़िया के चित्र हैं, एक, दो, तीन, चार। ये हमारे पास चार चिड़िया हैं। कितनी चिड़िया हैं? चार।
और इस चार में से ये एक चिड़िया उड़ गई, एक चिड़िया उड़ गई, यानी हमने एक चिड़िया हटा दिया, ये चार में से एक चिड़िया उड़ गई, तो कितने बच गए हमारे पास? एक, दो, तीन। तो इसे हम कहेंगे चार घटाओ एक, ये आ गए तीन। अब हमारे पास इस दूसरे चित्र में आइसक्रीम है, कोन वाले आइसक्रीम आप खाते होंगे गर्मी में खूब। देखिए कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह आइसक्रीम है। और इसमें से दो आइसक्रीम दो बच्चों ने खा लिए। हाँ, कितने थे आइसक्रीम? बारह। और बच्चों ने कितने खा लिए? दो। तो हमारे पास और कितने आइसक्रीम बच गए अभी? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस। अर्थात इसे हम कहेंगे बारह में से हमने दो घटा दिया तो बच गए दस। अब फिर एक और चित्र देखते हैं यहां। ये आम के चित्र हैं, पके हुए आम हैं। अब देख रहे हैं कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह आम है। आम कितने हैं? छह। और इस छह में से एक आम किसी ने खा लिए, एक आम खा लिए। अब कितने आम बच गए देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच। अब आ, ये अंतिम जो चित्र है देख रहे हैं, चूहा। कितने चूहा है? एक, दो, तीन, चार। चार चूहा में से ये दो चूहा, ये दो चूहा भाग गए। चार चूहा थे कमरे में, दो चूहा भाग गए। भाग गए यानी इसे हमने घटा दिया। तो अब कितने चूहे बच गए? एक, दो। दो। तो चार घटाओ दो बराबर हो गए दो। ये जो भाग गए ना, इसी को वहां से चले गए तो घटा दिया हमने, तो इसको हम कहते हैं घटाओ। और ये जो चिन्ह है हमारा, ये इसे घटाओ कहते हैं। ये इस चिन्ह को हम लोग घटाओ पढ़ते हैं। तो यहां हो गए चार घटाओ एक तीन, हमने देखा बारह घटाओ दो दस हो गए, छह से एक घटा दिए तो पांच हो गए, और चार से दो घटाए तो दो हो गए।
अभी हमने गतिविधि के माध्यम से और चित्रों के माध्यम से घटाव को समझने की कोशिश की। अब आइए हम लोग इसके बाद घटाव करते हैं, कुछ कुछ प्रश्नों को हल करते हैं। आठ घटाओ दो, आठ में से दो घटाएंगे। ये आठ, ये घटाव का चिन्ह हो गया और ये हो गया दो, तो आठ घटाओ दो इसे पढ़ेंगे। आठ घटाओ दो कितना होगा? तो हम लोग उंगलियों की मदद लेते हैं। आठ उंगली निकालिए सभी कोई, ये पांच और ये तीन, आठ हो गए। तो इस आठ में से हमें कितने घटाने हैं? दो। तो दो उंगलियों को बंद कर लिए, कितने बच गए गिनिए, एक दो तीन चार पांच छह, अर्थात आठ से हमने दो घटा दिए तो कितने बच गए? छह। ये हमने लिख लिया। अब दूसरा है सात घटाओ तीन। चलिए अब उंगलियों की बजाय अब थोड़ा दूसरे तरह से करते हैं। सात घटाओ तीन, तो ऐसा करते हैं हम लोग, सात लाइन यहां पर खींचते हैं लकीरें, एक दो तीन चार पांच छह सात, और कितना घटाना है? तीन। तो एक दो तीन, ये तीन लाइन हमने काट दिए, तो कितने बच गए? एक दो तीन चार, अर्थात सात में से हमने तीन घटाया तो चार हो गए। अब तीसरा जो हमारा प्रश्न है, पांच घटाओ दो, पांच से दो घटाएंगे तो कितना हमारा बचेगा? तो फिर से अब इस बार उंगलियों की सहायता लेते हैं। उंगली सभी कोई अपने अपनी उंगलियां निकालें। कितनी उंगलियां हैं ये? पांच, एक दो तीन चार पांच। इसमें से घटाना कितना था हमें? दो। आ, तो दो घटाते हैं, दो उंगलियों को हम यहां बंद करते हैं, एक दो, कितने बच गए? एक दो तीन। अब एक और लेते हैं, छह घटाओ तीन, फिर उंगलियों के सहायता लेते हैं, आ, या कुछ और लेते हैं। चलिए, आ, ये मेरे पास ये कमाची है। चलिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। अच्छा, फिर से गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। तो छह कमाची है। इस छह से हमें तीन घटाना है, तो छह कमाची में से तीन कमाची हम हटा देते हैं। एक हटा दिए, दो, ये तीन, तो कितने बच गए? एक, दो, तीन। छह कमाची थे, तीन कमाची हमने हटा दिया तो बच गए तीन। तो हमारा छह घटाओ तीन हो गया तीन। हमने दस से बड़ी संख्याओं के घटाव भी आ, कमाचियों के माध्यम से अभी सीखे हैं। तो एक उस प्रश्न को भी लेते हैं। पंद्रह घटाओ छह, अरे पंद्रह घटाओ तीन, तो पंद्रह से तीन घटाएंगे तो अभी कमाचियों की सहायता से हमने सीखा था, आप खुद से इसे करें कमाचियों की सहायता से। आपके पास माचिस की तिल्लियां होंगी, माचिस की तिल्लियों की सहायता से इस प्रश्न को खुद से हल करें। तो ये आएगा पंद्रह घटाओ तीन, कितना आएगा? बारह। फिर एक और प्रश्न देखते हैं, पंद्रह घटाओ छह, इसे भी आप माचिस की तिल्लियों की सहायता लें, जिस तरह से कमाचियों से हमने किया था ठीक इसी तरह से करें और इसे खुद से हल करें। आज के इस कक्षा में हमने क्या-क्या सीखा? घटाव के बारे में सीखा। हमने गतिविधियों के माध्यम से घटाव किया, चित्रों के माध्यम से भी किया। आशा है कि इस कक्षा में जो बताया गया घटाव का तरीका आपको समझ में आ गया होगा। अब अपने पुस्तक, जो भी आपकी पुस्तक है, इसमें जो अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं उसे आप स्वयं से बनाएं। बनाने के क्रम में आप उंगलियों की सहायता ले सकते हैं, लकीरों की सहायता ले सकते हैं या कुछ वस्तुओं की सहायता ले सकते हैं। धन्यवाद।